अब वाड़ी शहर में corona के मामले कम हो गए हैं, लेकिन बरसात का मौसम शुरू हो गया है। ऐसे में महामारी की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता है।
इसलिए नागरिकों को सावधान रहने की जरूरत है। इस दौरान डेंगू, चिकनगुनिया बुखार होने की संभावना अधिक होती है। वाड़ी नगर परिषद के मुख्य अधिकारी डॉक्टर विजय देशमुख ने नागरिकों से सावधानी बरतने की अपील की ताकि इन बीमारियों का प्रसार न हो। पिछले दो सालों में corona आया और शहर से महामारियाँ दूर हुई। अब corona के मामले कम हुए हैं। बारिश का मौसम शुरू हो गया है। बरसात के मौसम में नागरिकों को सावधान रहना चाहिए। इस अवधि के दौरान घर और आसपास के क्षेत्र की साफ सफाई रखना आवश्यक है। लक्षण दिखाई देने पर परीक्षण के बाद उपचार शुरू करना आवश्यक है। एडीज इजिप्टी मच्छर एनफोलिस और डेंगू चिकनगुनिया रोग फैलाने के लिए जिम्मेदार है। यदि कोई व्यक्ति बुखार के साथ डेंगू चिकनगुनिया मच्छर द्वारा काटा जाता है, रोग रक्त में वायरस मच्छर के शरीर में प्रवेश करते हैं। यदि स्वस्थ व्यक्ति को ऐसे वायरल दांत से काट लिया जाता है तो बुखार, डेंगू, चिकनगुनिया होने की संभावना बढ़ जाती है। साथ ही खाली प्लॉट, खाली कूड़ा कचरा और मैदान में कोई भी तरह का गंदगी और खाली प्लॉट में बढ़ती हरियाली दिखेगी तो प्लॉट धारक पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। ऐसा आदेश मुख्य अधिकारी द्वारा जनता को अपील के माध्यम से किया गया। इसलिए यदि हम इस बीमारी को फैलने से रोकना चाहते हैं, हमें एनफोलिस और एडीज मच्छरों की पीढ़ी को रोकना होगा। मादा एनफोलिस और एडीज मच्छर घर में रखे साफ पानी पर अंडे देती है। इन अंडों से निकलने वाले मच्छर के लार्वा उसी पानी में पनपते हैं। चार से पाँच दिनों के बाद ये लार्वा कोशिकाएं बनती हैं। ये कोशिकाएं पानी में भी जीवित रहती हैं। दो दिन बाद मच्छर कोशिका से बाहर आ जाते हैं। इसका मतलब है कि मच्छरों को पैदा करने के लिए संग्रहित पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए पानी को जमा नहीं करना चाहिए। मच्छरों के प्रजनन को नियंत्रित करने के लिए ऐसा करें। घर के सभी जल भंडारण बर्तनों को पानी से खाली करके सुखा लेना चाहिए और फिर से पानी भर देना चाहिए। घर के बड़े टैंक जिन्हें खाली नहीं किया जा सकता है, उन्हें कसकर कवर किया जाना चाहिए। फ्लावर पॉट, कूलर और रेफ्रिजरेटर के निचले ट्रे में पानी हर हफ्ते खाली कर देना चाहिए। कचरे को घर के यार्ड या छत में निपटाया जाना चाहिए। पानी बहना चाहिए। जिन जगहों पर मच्छर पनपते हैं वहां साफ सफाई बनाए रखें। खुले में पानी जमा ना होने दें। कोई लक्षण होने पर डॉक्टर से परामर्श लें। शरीर में दर्द, बुखार, साफ पानी पिएं। डेंगू के लक्षण तेज बुखार, भोजन में स्वाद की कमी, भूख न लगना, छाती और अंगों पर पीले चकत्ते, मतली, उल्टी, नाक बहना, मुंह और मसूड़ों से खून बहना और सांस लेने में कठिनाइयां होने पर तुरंत डॉक्टर से परामर्श करने की अपील वाड़ी मुख्य अधिकारी डॉक्टर विजय देशमुख ने की है। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।